जेहिंद फ्रेंड्स आज हम लोग का अपना पहला सिरीज स्टार्ट कर रहे हैं और वो सिरीज होगी स्टार्ट पॉलिटी से पॉलिटी में थोड़ा चीजें समझना आसान है और अपनी दैनिक जीवन की घटनाओं से जुड़ी होती है चीजें इस वज़े से हम लोग पॉल दोनों लोग मिलकर पढ़ाएंगे दो लोग और स्टार्ट करते हैं जो रेफ्रेंस बुक हम फालो करेंगे वो होगी वांस्टिट्यूशन आफ इंडिया और एक अच्छे से राइटर की किसी भी राइटर की आफ फालो कर सकते हैं एक बुक आती है डाक्टर राजेश मिस् की और दूसरी है एम लच्मी कांथ वो आफ हिंदिया इंगलिस जिसमें भी आपको समझ में आए वो आफ फालो कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज पहला लेक्चर भारती राजब्यवस्था का और इन सब चीजों से थोड़ा ये मतलब बिलकुल भी जो है ये मत सोचिएगा कि हमें टेक्निकल एक्जाम देना है तो हम इन सब की जरूरत नहीं पढ़ेगी इन सब की जरूरत जीवन के हर मोड पर पढ़ेगी कुछ नहीं तो अपनी जानकारी के लिए ही तुकम से पढ़ना ही चाहिए कि समिधान हमें क्या धिकार देता है और क्या करतव ह हम पर आरोपित करता है कि एक नागरिक होने के नते हम क्या क्या जो है इस देश में सरकार के प्रती हमारी क्या जिम्मेदारी है हमारी राष्ट के प्रती हमारी एक ब्यक्ति की रूप में क्या जिम्मेदारी है ठीक है तो इन सब से सुरुवात करते हैं और स्टार्ट करते ह हैं कि सम्मिधान का विकास कैसे हुआ है इस टॉपिक से कैसे हम जो हमने हमारे पास कि अधुनिक सम्मिधान है एसे मुस्तक पहुंचे कितने लोगों उस पर मेहनत की कहां कहा से कवने कौन चीज़ें क्लहण चैक्राज आता कि marca अपने कोह उपी पेश्ट है अपने कहीं से कुछ उठा लिया लेका अचाने एक नकल करने में भी अकल हमने इस्तेमाल कि हमने अपने reference के हिसाब से चीज़ें उठाई और उनको अपने परिप्रेच के रूप में लागू किया अपने सिनारियो अपनी भागोली की सिति अपनी राजनेतिक विवस्था अपनी आर्ठिक विवस्था के आधार पर हमने उन चीजों को समिधान में समाहित किया जो हमें अच्छे लगी हमने डारेक्ट कॉपी-पेस्ट कर लिया ठीक है और जो हमें चेंजेज लाने की जरुवत पड़ी हमने उसमें कुछ अपने हिसाब से परिवर्तन भी की और कहा जाए कि मनुष्य जो है आज तक इतनी स संभयता जैसे सिंदुगाती संभयता हरपा संभयता मेशो पोटामिय की संभयता ये सारी संभयता यंश विलॉप्त हुई है हम आज भी 행क विकास के पत्थ पर चल रहे हैं तो उसका कारद todक्ष यह था कि डार्विन की है नो परिप्रीम होगा जो अपने आपको प्रि कर सा बात भालेगा वही जो है आगे continue रहेगा तो ठीक वही चीज हमारे समिधान पर भी लागू होते है आज हम यह देख रहे हैं कि यूरोपियन कंट्रीज में अगर आप जाएं या यह कहिए कि पश्चिमी देशों में तो आप देखते होंगे कि थोड़ी थोड़ी बातों पर जो है लड़ाई जगड़े हो रहा है यूरोप ने लगभग एक दसक पूरा जहला कि धर्म के नाम पर एक सबसे अच्छा एक्जामपल मैं आपको देता हूं कि वो लोग लगभग एक दसक बाद यह जान पाए कि आदमी और और औरत मतलब पुरुस और महिलाओं दोनों मे दातों की संख्या 32 होती है यह सबसा अच्छा एक्जामपल है मतलब वो यह मानने को तयार नहीं थे कि पुरुस महिलाओं में भी जो है दातों की संख्या पुरुस में दातों की संख्याओं के बराबर होती है यह मानने को तयार नहीं थे ठीक है तो ऐसा रिजिड ऐसी कठ ख़खोर प्रभ्रति हमारे संविधान में नहीं है लचीला-पण इतना भी नहीं है कि हम जब चाहें तब उसको बदल के और कठ होड़ता इतनी भी नहीं है कि हम बदलना चाहें आप पिदल सकते एक्जामपल देख लिए अमेरिका का अमेरिका में क्या है कि अस्त्र रखना वेपंस रखना एक fundamental right है मूल अधिकार है fundamental right वो है जिससे आपको कि जो आपको मनुष्य होने के नाते मिले हुए हैं नागरिक होने के नाते मिले हुए हैं उनको सरकार भी आप पर बिना किसी वैधानिक प्रतिबंद के एक रिजनेबल तार्किक प्रतिबंद के वो चीन नहीं सकती है अब उन्होंने fundamental rights में अमेरिका ने वो लिख दिया था कि वीपंस कोई भी नागरिक अपनी आत्मरच्छा के लिए रख सकता है अब उसके बाद उनका जो सम्मिधान है वो इतना कठोर है कि ये इस प्रावधान को चेंज नहीं कर पा रहा है और देखिए आए दिन वहाँ पर क्या होती है गटनाए होती है कि कोई भी अपनी गन निकाला और अगले को भीड को सूट कर दिया ये ऐसा क्यों हो रहा है क्य हमारा समिधान है पहले 1948 में कुछ प्रावधान थे धिरे-धिरे समय के साथ हमने उनमें क्या किया परिवर्तन किया इसी वजए से समिधान क्या करता है संसोधन की सक्ति देता है अपने आप में संसोधन की सक्ति ये एक अनूठी विसेस्ता है और संसोधन की सक्ति इतनी भी नार्मल नहीं है कि उसको कोई भी government कोई भी सरकार जब चाहे तब change कर दे ऐसा भी नहीं है और इतनी भी कठिन नहीं है कि उसको change करना चाहे तो change ना कर पाए तो दोनों का क्या है mixture है लेकिन हम इस तक पहुंचे कैसे हमने क्या किया अगर मैं प्राचीन काल से बात करूँ प्राचीन इतिहास से तो सिंद उगाटी सब्वेता से अगर देखा जाए तो वहाँ भी जो है किसी भी society के किसी भी उस समय राष्ट की अधारणा तो थी नहीं तो सासन प्रसासन चलाने के लिए आपको कुछ नियम कायदे बनाने होंगे और समिधान कुछ और नहीं है वो इन्ही नियम कायदों का ही क्या है लिखित दस्तावेज ठीक अब कोई राष्ट कैसे चलता है सबसे बढ़िया एक्जामपल असोग असोग ने क्या किया पूरे भारत वर्ष को एक राष्ट के रूप में बांधान फिर समुध्रगुप्त फिर आगे हर्सवरधन चंद्रगुप्त विक्रमादित आगे तरह तरह के आक्रमणकारी विदेशी आक्रमणकारी तक खूर यूनान ये सब आए फिर उसके बाद पूर्धनों का तरुकों का करमाध हुआ और फिर मुगल सासन आये मुगल सासन में सबसे अच्छी केंद्री सथा अगबर की थी केंद्री सथा को उनके उतराध कारी समभालना सके जैसे औरंग जेव जहांगीर और ये सब इसके बाद क्या होता है कि आते हैं अंग्रेज अब अंग्रेजों के साथ अंग्रेज क्या थे एक ब्यापारी थे अब उन ब्यापारी के साथ कई सारे और भी ब्यापारी आया और भी देशों के जैसे पुर्टगाली आया जाच आया फ्रांसीसी आया अब समस्य ये थी कि ये थे ब्यापारी इनको मेन मतलब था ब्यापार से और ब्यापारी कभी भी आपके घर में क्या दिक्कत है आपके इस परेसानी से गुजर रहे हैं इससे मतलब नहीं होता उसको हमेशा अपने प्रॉफिट से मतलब होता है और वो भी जब वो किसी दूसरे देश का व्यापारी हो, आज आप देखिए, आप लोकल परचून की दुकान में जाएंगे, आप उनसे कहेंगे, कि भईया मेरे पास पैसे नहीं है, मैं आज का कल दे दूँगा, तो दे देगा, क्यों? क्योंकि उससे आपके कुछ आत्मी सं कारे में नहीं सोचेगी, क्यों? क्योंकि उसका मेन मोट्यू क्या था? कि मैक्सिमम लाभांस, मैक्सिमम प्राफिट हम कैसे और कैसे कमाएं, इसी परिप्रेच में उस कंपनी के प्रसासन को सुद्रड करने के लिए, कंपनी अच्छे तरीके से लोगों को रूल कर सके, अच कि इस से जो इंट्रिस्ट फुल्फिल हो, जो हित फुल्फिल हो, जो हित जो है पूरे हो, वो कहां के पूरे हो, इंग्लेंड के, क्यों? क्योंकि भारत क्या था? इंग्लेंड का उपनी वेस था, ठीक, अब इन ही क्रम में हमारे पास, सबसे पहले सिच्छा का विकास हुआ यहां के लोगों ने जाना कि रेनेंसा क्या होता है पुनर जागरड क्या होता है इस्तरियों की दसा इंगलेंड की इस्तरियों की दसा से खराब क्यों है तो जब वो जाने तो फिर उन्होंने क्या किया परिवर्तन की मांग की कि आधार पर कंपनीज ने क्या किया अलग-अलग एक्ट बनाए और इन्ही एक्ट से हम कुछ ना कुछ सीखते गए पहले अब हमारे जो उस समय के लोग थे पहनायक थे स्वतनता संग्राम के उस समाज में लागू हुआ ये एक्ट फिर धीरे धीरे हमने उनसे कुछ सीखा औ को हमने लिया और जो अच्छी नहीं लगी उनको हमने अपने हिसाब से परिवर्तित कर दिया यह जो परिवर्तन का मैं प्रासिज बता रहा हूं यह परिवर्तन ही इस सम्विधान को एक जीवंत दस्तावेज कहता है जीवंत अगर कोई जिंदा है तो उसका सीधा सा मतलब यह है कि वो अपनी परिस्थितियों के हिसाब से reaction देगा, यही जिन्दा होने की पहचान है, अगर परिस्थितियां काही वो गुलाम बन जाएगा तो फिर वो जिन्दा नहीं है, सीधी सी बात यह है, तो सम्मिधान हमारा वो जीवंत दस्तावेज है, और जीवंत दस्तावे पूल धाचा है, बेसिक इस्ट्रक्चर, वो कभी भी चेंज नहीं हुआ, ठीक, तो इसी द्रिष्टी में हम देखते हैं, कि जो हमने सम्मिधानिक यह कंपनी का सासन आया, फिर हमने सम्मिधानिक विकास किये और आज तक पहुँचे, तो उनका प्रोसीजर क्या रहा, और क बढ़ेंगे, पहला है, जब कंपनी का सासन था, यह कब से कब तक था, 1757 का युद्ध, यहां तक था कंपनी का सासन, अब यहां पर पढ़ते समय आपको यह ध्यान रखना है, कि जब भी कंपनी सासन करेगी, वो हमेशा उसका मेन मोट्यू होगा, कि ऐसी नीतियां बनाईए, जिससे कि कंपनी का भला हो, लोगों का भले से उसको कोई मतलब नहीं था, और जब इतनी चरम अवस्था आ गई, कि लोग उब गए, तो उन्होंने 1857 में क्या कर दिया, विद्ध्रो कर दिया, यह विद्ध्रो कोई क्यों करता है, क्योंकि उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन पाने के लिए बहुत कुछ है, और उसी समय वो क्या करते ह हत्यार उठा लेते हैं, 1857 का विद्ध्रो यही बताता है, कि यहां पर आते हुए स्थितियां इतनी गड़बर हो गई, कि लोगों के पास हत्यार उठाने के सिवा कुछ नहीं बढ़ी, लेकिन यहां पर गल्ती क्या हुई, कि हत्यार लोगों ने एक साथना उठा करके अब यहां पर एक सरकार है, गवर्मेंट है, ठीक है, वो सासन कर रहा है, तो इसकी कुछ नीतियां, यहां पर कंपनी है, कंपनी का मेन मोटिव हैं, प्रौफिट कमाना, लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर कंपनी नहीं है, यहां पर क्या है? इंगलेंड की कुछ नीतियां ऐसी भी रहीं होंगी, जो यहां के भले के लिए बताई ही करेंगी लेकिन यहां पर भलाई नाम की कोई चीज नहीं है ठीक है अब कि सबसे पहले हम देखते हैं कि कंपनी के सासन में कौन-कौन से एक्ट आए कि सबसे पहला है कि 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट अब इंट्रेस्टिंग बात यह थी कि 1757 में प्लासी का युद्ध हो गया अगर भारत के आप नक्से को देखिए तो इधर था बंगाल इधर था कुम्बई और इधर था मद्रास ठीक 1757 में प्लासी के युद्ध के बाद पंगाल पिहार पुडीसा इनकी दीवानी कंपनी ने प्राप्त की दीवानी का मतलब राजस्व वसूल करने का अधिकार ये 1757 नहीं ये दरसल 1764 के बाद की हालत है 1757 में ख्लासी कि युद्ध के बाद कलकत्त का राजस्व वसूली का अधिकार कंपनी को मिल गया अब हुआ क्या जब इनको यहां के लोगों से राजस्व रेवेन्यू वसूल करना था अब वसूल करने का अधिकार इनको मिल गया, तो यहां के लोगों की ना तो यह भासा समझते थे, जब यह भासा नहीं समझ रहे हैं, उनके सांस्कृतिक, चोहार, परमपरा, वेस भूसा, यह सब कुछ नहीं समझ रहे हैं, तो फिर क्या करेंगे, यहां के लोगों को ही वो क्या करेंगे, ट्रेंड करेंग lower staff के रूप में, clerk के रूप में दूसरी बात यहां पर एक इस 17-57 का जो प्लासी का युद्ध और बकसर का युद्ध हुआ यहीं पर एक था कर्म, इसको बोलते हैं दस्तक दस्तक का मतलब था पास जैसे आज हम लोग क्या करते हैं, टोल टैक्स पर अपना आई कार्ड या पास दिखाए और बता दिए कि फला मने मिनिस्ट्री से हैं और वो जाने दिए फ्री में तो ठीक वैसे ही जो बंगाल के नवाब थे उन्होंने कमपनी के अधिकारियों को दस्तक दिया था और दस्तक क्या होता था कि उस पास को दिखा करें ये सवाफ करना था ये दिखाना था कि ये कमपनी का सामान है और उसको उसको सपर बिना स्टांप डूटी के जाने दिया जाए ठीक अब कमपनी के अधिकारी इस से क्या करते थे कि तो अब हो एकसी बात है कि अगर कुछ फैसिल्टी उनको मिली तो उसका मिस्यूज करेंगे ही करेंगे ये human nature है तो वो अपने रिस्तेदारी या जिस इंडियर में भारत के जिन अमीरों से उनके सेट से उनके जो है संबन्द थे उनके विमाल को इसी दस्तक से पास कराने लग था मतलब इस्टेट को मिलना था वो क्या हो गया वो पर्सनल खाते में उनके जाने लगा जो तस्तक देता था अपना वो उनसे व्यापारियों से कुछ पैसे ले लेता था कि हम आपका माल फ्री में निकालेंगे आप हमें इतने पैसे दे दो दूसरी बात कंपनी को लगातार घाटा होने लगा क्यों क्योंकि जब यह यहां पर जाएगा नहीं रेवेन्यू उनको मिलेगा नहीं जब रेवेन्यू नहीं मिलेगा तो कंपनी को घाटा हुआ लेकिन उनके जो अधिकारी थे वो अच्छा पैसा कमा रहे थे और कंपनी क धाटे में जा रही तो लोगों को profit को देगी तो उसने क्या किया कि England Government से कर्ज मांगा जब कर्ज मांगा तो सभविक सी बात है कि जिससे आप कर्ज मांगेंगे वो आपकी नीतियों को आपकी पॉलिसी को आपकी life को कंट्रोल करना चाहेगा आपकी तू चाहेगा पहले बात तो पूछेगा आप क्या करोगे ठीक अब जब कंपनी ने कर्ज मांगा इंग्लेंड गॉर्मेंट से तो उसको पहला मौका मिला गॉर्मेंट को उस कंपनी पर हाथ रखने का मतलब सब्सक्राइब तो यही से जो चंज से कहता है केंद्री करण हो किस फूरात हुई यह स्सेपहले कंपणी फरी ती इस्ट के साथ ब्यापार करने में कुछ भीुआपार के साथ कुछ भी करते दि कह रोग अच्छा पैसा कमाते थे लेकिन जब इन्हों इंग्लेंड गवर्मेंट से वो मांगा कर्ज, तो फिर इनको क्या मिला? उस कर्ज के बदले, कर्ज तो दिया ही गवर्मेंट ने, लेकिन गवर्मेंट ने कहा कि पॉलिसी हम अपनी तरीके से लागू करेंगे, मतलब आप उस तरह स्वतंत्र नहीं हो, जैसे आप पहले स्वतंत्र थे, तो इस परिप्रेच में 1773 का Regulating Act आया, अब इस Regulating Act में क्या क्या चीजें थी, वो हम देखते हैं, पहला पॉइंट ये था, जो बंगाल का गवर्नर का पद था, उसको बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया, और ऐसे व्यक्ति, जो पहली बार बंगाल के गवर्नर जनरल बने, वो थे वारेन हेश्टिंग्स, वो कौन थे, वारेन हेश्टिंग्स, ये पहला इस्टेप लिया गया, दूसरा, ये जो कुंबई और मद्रास, इनके गवर्नर्स को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया, मतलब अब ये अपने आप से कोई भी स्वतंत्र डिसीजन नहीं ले सकते थे, इनको कहा रिपोर्ट करना था, बंगाल के गवर्नर जनरल को, ठीक है, ऐसा क्यों था, क्योंकि बंगाल पर कबजा होने के बाद, बंगाल की ही एकोनामी से सारे खेत्र अंग्रेजों के समलते थे, तो जब वो सुप्रीम बन गया एकोनामिक रूप से, तो सबाविक सी बात है कि वो बाकी छेत्रों के लिए क्या करेगा, डॉमिनेटिंग नेचर उसका होगा ही होगा, ठीक है, तो ये हुआ दूसरा पॉइंट, तीसरा ये था, ये जो गवर्णर जनरल बनाया गया, इसकी सहायता के लिए, गवर्णर जनरल की सहायता के लिए, चार सदसी, पोर मिम्बर्स, कारे कारी, परिसद, एक्जिक्यूटिव काउंसिल बनाई गई, इसके लिए, ताकि गवर्णर जनरल आराम से सहासन कर सके, उसकी सहायता के लिए, चार सदसी, एक्जिक्यूटिव काउंसिल बनाई गई, जब यह इंग्लेंड गवर्णेंट से करज लेंगे, तो अब एक्सी बात है कि वो इसको क्या करेंगे, control करेंगे तो यहाँ पर क्या किया गया board of directors का गठन किया गया और board of directors को appoint कौन करता था यह appoint करता था England की government तो board of directors किसकी न्यूकती करते थे यह न्यूकती करेंगे बंगाल के governor general की तो पहले क्या था company थी company governors की न्यूकती करती थी कहाँ पर इंडिया में अब company ना करके कौन आ गया board of directors यह governor general की न्यूकती करते थे इंडिया में और यह किसको report करते थे England की government को England सरकार को थिक अब जब इतना कुछ हुआ तो एक काम और हो गया वो यह क्या था की company के अधिकारियों का वो निजी ब्यापार की अनुमती और हो समाप्त कर दी गई अब आप अपना अपराईवेट बिजनेस नहीं कर सकते थे त्राईवेट बिजनेस दस्त्त वाला रो था मैंने आपको बता दिया company को घटा हो रहा था और इन लोगों का फायरा हो रहा तो सबाव उकसी बात है कि अधिकारी भी बगावत ना करें, तो इसके लिए क्या करेंगे? अधिकारियों का वेतन बढ़ा दिया गया जब वेतन बढ़ा दिया गया तो उनमें लालच रहा नहीं वो बगावत नहीं कर पाए ठीक है तो अधिकारियों के वेतन में विद्धी कर दी गई और इसके बाद एक काम और हुआ वो काम क्या था कि कलकत्ता में जिसे आप कोलकाता कहते हैं एक उच्चितम नयायले की अस्थापना सुप्रीम कोर्ट की अस्थापना की गई इसमें एक तो चीफ जस्टिस थे तीजे का मतलब चीफ जस्टिस और प्लस तीन अलग जस्थे मतब टोटल क्या थे चार में जस्थे एक जिसमें से मुख्य नयायदीस था उनकी सहाथा के लिए तीन और जस्थे जो मुख्य सहाथ वो नयायदीस थे इस क्वेश्चन को पूछा जाता है उनका नाम था एलिजा एमपे तो यह सारी बात 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में हुई है ठीक है कहीं कोई दिक्कत हो इसमें कुछ समझने में परिसानी हो तो फिर बताईए अधरवाईज आगे बढ़ते हैं तो पहला क्या था कंपनी के सासन के समय पर पहला एक्ट जो आया वो था 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट ठीक इसके बाद इन में संसोधन हुआ और फिर एक एक्ट आया जिसे कहते हैं 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट पिट्स इंडिया थिक यह एक्ट दो चीजों से महत्वकूर्ड है पहला इसमें पहली बार कंपनी के कंपनी जिस भू भाग पर सासन करती थी उसको ब्रिटिस आधिपत्य छेत्र कहा गया मतलब ब्रिटिस गवर्मेंट ने कहा कि यह ब्रिटिस गवर्मेंट का छेत्र है दूसरा यहां पर एक बोल्ड आफ कंट्रोल बना वहां पर क्या था 1773 में बोल्ड आफ डारेक्टर्स बोल्ड आफ डारेक्टर्स में वहां पर एक पॉइंट और नोट कर लीजिए कि बोल्ड आफ डारेक्टर्स क्या करता था अधिकारियों की नियूकति अपॉइंटमेंट उनके वेतन सेवा सरतें कमपनी किससे संधी करे किससे युद्ध करे किससे युद्ध करे ये सब बोर्ड आफ डारेक्टर पिसाइड गरता था ये सारा क्या करता था बोर्ड आफ डारेक्टर डिसाइड करता था मतलब कमपनी के राजनैतिक और प्रसासनिक दोनों को ये क्या करता था कंट्रोल करता था अब क्या हुआ पिट्स इंडिया एक्ट में बोर्ड आफ कंट्रोल बना तो इसने जो राजनैतिक कीजे थी वो अपने हाथ में ले ली और जो प्रसासनिक थी वो बोर्ड आफ डारेक्टर्स को दे दी मतलब कंपनी को मतलब उसके राजनैतिक और प्रसासनिक विभाग को अलग-अलग कर दिया गया ठीक है तीसरी बात ये थी की कंपनी अभी भी पूर्व के प्यापार में अभी अपने पूर्व के बैपार पर एक अधिकार बनाए रखा ठीक है अब ये जो बोर्ड आफ कंट्रोल था इसका सदस बिटिस कैबिनेट के मंत्री होते थे ठीक है और बोर्ड आफ कंट्रोल अपनी सुप्रीम अथारिटी बन गया जो कंपनी को कंट्रोल करता था तो बोर्ड आफ डारेक्टर्स के ऊपर बोर्ड आफ कंट्रोल था फिर बाकी गवर्णर जनरल और ये सब आते थे और एक लास्ट पॉइंट इसी में कि और क्या हुआ और ये हुआ कि जो हमने 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में बताया था क्या बताया था कि गवर्णर जनरल और उसके लिए साहता के लिए चार सदस्य फोर मेंबर्स एक्जिक्यूटिव काउंसेल कारेकारी परिशत बनाई गई थी वो जो फोर मेंबर्स थे उनको यहाँ पर कम करके उनकी संख्या थ्री कर दी गई जिसमें से एक मेंबर कमांडर इन चीफ होता था तो यहाँ तो यहाँ पर क्या किया गया centralizedization को क्या किया गया बढ़ाया गया bold off control को भी बैठा लिया गया जिससे क्या हुआ केंदृ करड की प्रिविष्ति में क्या हुई यह केंदृ करड चलता रहेगा कहां से 1773 से जब केंद्री करड अपनी सीमा को पार कर चुका होगा उसी समय विद्रो होगा और फिर इंग्लेंड का सासन भारत पर आ जाएगा तो आज हमने दो एक्ट्स पढ़ें दो अधिनियम एक 1773 का उसका बैक्ग्राउंड हमने समझ लिया कि किस बैक्ग्राउंड में वो आया था इंग्लेंड और मेंट ने कहा कि अभी दस साल पहले हीतों आपको दिये थे दो फिर से आप मांगने आ गए तो उन्होंने कहा कि पहले आप जो है जैसे आईएम फ पाकिस्तान को या भारत को या किसी भी developing nation को कर्ज देता है तो अपनी सर्थों पर देता है या अपनी economy क्या कीजिए open कीजिए ठीक है हमारे यहां की कमपनिया जाएंगी विक्सित देशों की कमपनिया जाएंगी वो आपके यहां ब्यापार करेंगी अगर आपने ऐसा नहीं किया तो हम कर्ज आपको नहीं देंगे तो सीधी सी बात यहां पर भी है अगर इंग्लेंड गॉवर्मेंट इस कमपनी को कर्ज दे रही है जो कि एक खुद एक ब्यापारिक एक कमपनी है तो अब आपए एकसी बात है कि उसकी बैलेंस सीट में या कहीं कहींकुछ न कुछ गड़वडा है तो इसको चक्रोल करने अच्छे से खूब पढ़ाई कीजिए यह सिरीज हम कंटीनू रखेंगे ठीक है जैसी जो सुविधा हुई तब तक के लिए धन्यवाद